हेलो दोस्तों, मेरा नाम Rahul और आपका अपने channel Target board exam में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अब बारी है मैथ की और मैथ के पेपर में हमें धमाल मचा देना है, ठीक है। मैथ के पेपर में हमें इस बार धमाल मचा देना है। आज की इस वीडियो में हम लोग Subjective questions देखने वाले हैं जो कि मोस्ट आईएमपी हैं। हमने बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी देखा, अब हम लोग ज्यादा से ज्यादा मोस्ट आईएमपी जितने भी महत्वपूर्ण हमारे Subjective questions हो सकते हैं हम उनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को द्विघात समीकरण जो हमारा चैप्टर है उसके मैं महत्वपूर्ण Subjective questions को बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, बिना देर करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा प्रश्न है वह है कि यदि द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस यम बराबर जीरो के मूल बराबर हैं तो यम का मान होगा। बहुत ही ज्यादा मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ऐसे ही प्रश्न आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको बताया है कि अगर मूल बराबर होता है तो इसकी क्या शर्त होती है, मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो सबसे पहले लिख लेते हैं हमें दिया क्या है। तो देखिए यहां से हमें क्या दिया है, ये दिया थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स और प्लस यम बराबर दिया है जीरो, यही दिया है। अब इसकी तुलना हम कर देंगे, इसकी तुलना किससे कर देंगे, इसकी तुलना ए एक्स स्क्वायर धन बी एक्स और प्लस सी से करने पर, सी बराबर जीरो से करने पर, ठीक है। तो इससे जब करेंगे तो ए का मान क्या दिया है हमारे पास, ए का मान तीन मिल जाएगा, बी का मान क्या मिल जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा, और सी का मान दिया है यम, ठीक है। अब देखिए जब मूल बराबर होते हैं तो इसकी शर्त क्या होती है आपको ये पता होना चाहिए। जब मूल बराबर होता है तो b square minus four A C जो होता है वह जीरो के बराबर हो जाता है। अब इसमें बी, ए और सी का मान रख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो बी स्क्वायर यानी बी का मान माइनस बारह का होल स्क्वायर यही होगा, माइनस फोर गुणे ए का मान दिया है तीन और सी का मान दिया है यम बराबर हो जाएगा जीरो। तो यहां से मिलेगा एक सौ चौवालीस माइनस बारह यम और बराबर मिल जाएगा जीरो। तो यहां से जब हल करेंगे तो बारह यम बराबर मिल जाएगा एक सौ चौवालीस और यम का मान यहां से हमें मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा यम का मान, तो यहां से यम का मान मिल जाएगा बारह। तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा। इस ऐसे ही आपको प्रश्नों को हल करना है, ठीक है। देखिए मेथड यही रहने वाला है, क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जाएगा, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं पूछा जाएगा। तो ऐसे ही आपको अपने बोर्ड एग्जाम में भी लगाकर आना है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है कि समीकरण पांच कोष्टक में यक्स माइनस पांच दूसरे कोष्टक में यक्स प्लस पांच बराबर दिया है पचपन का हल होगा, हमसे पूछा है। तो चलिए हल करते हैं इसको भी। तो ये दिया है पांच कोष्टक में यक्स माइनस पांच और दूसरे कोष्टक में दिया है यक्स प्लस पांच और बराबर दिया है पचपन। पांच को उधर ले जाते हैं तो ये हो जाएगा यक्स माइनस पांच दूसरे कोष्टक में यक्स प्लस पांच और बराबर पांच भाग में जाएगा तो ये मिलेगा ग्यारह। एक कोष्टक में ए माइनस बी, दूसरे में ए स्क्वायर ए प्लस बी क्या हो जाएगा, A square minus B square, तो यक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर ग्यारह हो जाएगा, यही होगा ना। अब यहाँ से यक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा ग्यारह प्लस पच्चीस, तो यक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा यहाँ पे पांच एक छह दो एक तीन यानी कि छत्तीस। तो यहाँ से जो हमारा यक्स का मान निकल कर आएगा वह आएगा प्लस माइनस सिक्स, यही हमारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन देखिए बहुत इजी है, बस आपको थोड़ा सा समझना है, आप सारे क्वेश्चंस को हल कर देंगे। अगला प्रश्न है कि द्विघात समीकरण क्या है। अगला प्रश्न, द्विघात समीकरण m x square plus three x और प्लस टू बराबर दिया है जीरो में x का मान दो है तो यम का मान होगा। कुछ नहीं करना है, x के स्थान पर दो रख देना है, यम का मान निकल जाएगा। क्या दिया है, m x square plus three x plus two बराबर दिया है जीरो। तो यक्स के जगह पे हम क्या रख देते हैं, दो रख देते हैं, तो यम इंटू दो का स्क्वायर हो जाएगा और प्लस तीन गुणे दो हो जाएगा और प्लस दो दिया ही है और बराबर जीरो। अब इसको हल कर देते हैं तो ये हो जाएगा यम इंटू फोर प्लस दो तिहाई छह और छह प्लस दो आठ बराबर हो जाएगा यहाँ पे जीरो, ऐसे ही होगा। अब यहाँ पे हो जाएगा फोर यम बराबर माइनस एट, तो यम का मान आ जाएगा माइनस आठ बटे चार। हल करेंगे तो यहाँ से मिल जाएगा यम का मान माइनस टू, यही आपका आंसर है। अगला प्रश्न है, चौथा क्वेश्चन है कि एक वर्ग समीकरण के जो मूल है वह दिया है चार और माइनस तीन, तो समीकरण होगा। ठीक है, मूल हमारे पास दिए हैं चार और माइनस तीन और हमसे समीकरण पूछा है। तो देखिए मैंने आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी बताया था कि पहले मूल को हमें अल्फा मान लेना है और दूसरे को बीटा। तो मान लेते हैं अल्फा का मान दिया है चार और बीटा का मान दे दिया माइनस तीन। और मैंने आपको एक सूत्र बताया था द्विघात समीकरण कैसे बनाया जाता है, तो वो होता है यक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल इंटू यक्स प्लस मूलों का गुणनफल। अब इसी में अल्फा और बीटा का मान रख देना है, तो ये हो जाएगा x square minus alpha plus beta, alpha कितना है चार और बीटा कितना है माइनस तीन, यक्स हो जाएगा प्लस अल्फा चार गुणे बीटा माइनस तीन हो जाएगा। तो यहां से मिलेगा x square minus x minus बारह, तो यही क्या हो जाएगा, समीकरण हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस यक्स और माइनस बारह बराबर जीरो। यही हमें समीकरण ज्ञात करना था। ठीक है, क्वेश्चन बहुत इजी है, बस आपको समझना है। अगला प्रश्न है हमारा कि द्विघात समीकरण क्या है।
द्विघात समीकरण, अच्छे से देखिएगा, द्विघात समीकरण two x square minus two under root two x और प्लस वन बराबर दिया है जीरो के मूल ज्ञात कीजिए। हमें इसके मूल ज्ञात करने हैं, मतलब हमें इसका गुणनखंड करना होगा। ठीक है, तो चलिए लिखते हैं इसको। तो दिया है two x square minus two under root two x और प्लस वन बराबर दिया है जीरो। तो देखिए यहाँ पर हम टू एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, टू एक्स स्क्वायर को हम लोग अंडर रूट टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। बताइए लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? तो ये हो जाएगा अंडर रूट टू एक्स का होल स्क्वायर माइनस, अब हमें देखिए हमको इसको बनाना है ए प्लस बी का होल स्क्वायर या ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर माइनस है तो जब भी यह बनेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर के रूप का बनेगा। तो यहाँ से मान लीजिए इसको हम ए स्क्वायर बना लिए, अंडर रूट टू एक्स का होल स्क्वायर। अब बनाएंगे माइनस टू ए बी, तो माइनस टू हमारे पास क्या दिया है, टू होता ही है, टू इंटू ए का मान कितना दिया है हमारे पास, ए का मान हमारे पास हो जाएगा अंडर रूट टू एक्स, क्या हो जाएगा under root two x into B का मान हमारे पास दिया है वन। अब हमें बनाना है प्लस बी स्क्वायर, तो प्लस बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस वन का होल स्क्वायर अब बराबर हो जाएगा जीरो, यही होगा। तो A square plus B square minus two A B क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी under root two x minus one का होल स्क्वायर और बराबर क्या मिल जाएगा, जीरो। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, यही मिलेगा ना। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, तो यहां से जब वर्ग को उधर भेज देंगे तो ये मिलेगा, क्या मिल जाएगा, तो यहां से हमें मिल जाएगा under root two x minus one बराबर जीरो, तो अंडर रूट टू एक्स बराबर वन, तो एक्स का मान हमें मिल जाएगा one upon under root two, यही मिलेगा। और यहां पर इसका होल स्क्वायर है तो एक और वन अपान अंडर रूट मिल जाएगा। तो यक्स का जो मान मिलेगा one upon under root two comma one upon under root two, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आपको हल करना है। देखिए गुणनखंड भी देगा तो थोड़ा जो डिफिकल्ट होगा वैसा देगा, आसान देगा तो सभी लोग कर लेंगे। जैसे ये जो गुणनखंड था ये थोड़ा डिफिकल्ट था, इसका आप, अगर आप गुणनखंड करेंगे तो बहुत ज्यादा देर भी हो जाएगी और आपको शायद नहीं भी आ पाएगा, इसलिए आप लोग इसको पूर्ण वर्ग बनाइए, वर्ग बनाकर हल कीजिए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। छठवां क्वेश्चन है कि यदि द्विघात समीकरण x square plus three x minus p बराबर जीरो का एक मूल दो हो तो p के मान ज्ञात कीजिए। अभी मैंने इसके पीछे एक ऐसा ही क्वेश्चन आपको बताया था। तो यहाँ पर x के स्थान पर हमें दो रख देना है। क्या दिया है समीकरण, x square plus three x minus p बराबर दिया है जीरो, तो x के स्थान पर दो रख देते हैं तो ये हो जाएगा दो का square plus three into two और माइनस पी बराबर दिया है जीरो, तो ये हो जाएगा चार और प्लस छह बराबर हो जाएगा पी, तो पी का यहां से कितना मान मिला दस, तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि वर्ग समीकरण क्या है, वर्ग समीकरण Three x square minus four x minus six बराबर ज़ीरो का विविक्तकर ज्ञात कीजिए, यानी डी का मान हमें ज्ञात करना है। समीकरण क्या दिया है? Three x square minus four x minus six बराबर ज़ीरो। तो यक्स स्क्वायर का गुणांक ए होता है, यक्स का गुणांक बी होता है और जो अचर राशि होती है वो हमारा सी होता है। तो यहाँ से ए का मान दिया है तीन, बी का मान मिल जाएगा माइनस फोर और सी का मान मिल जाएगा माइनस छह। हम जानते हैं कि विविधकर डी बराबर होता है b square minus four a c, यही होता है। तो बी स्क्वायर यानी माइनस फोर का हो जाएगा होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस फोर का हो जाएगा whole square minus four into a का मान दिया है तीन इंटू सी का मान दिया है माइनस छह। तो यहाँ से हो जाएगा सोलह माइनस माइनस प्लस तीन चौके बारह और बारह चक हो जाएगा बहत्तर। तो इसको जब हम हल करेंगे तो ये मिलेगा छह दो आठ और सात एक आठ यानी अट्ठासी। तो डी का मान कितना मिल गया? अट्ठासी। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा क्वेश्चन दे देता है कि एक समीकरण दे देगा और विविक्तकर का मान पूछेगा तो ऐसे ही आपको हल कर लेना है। अगला प्रश्न है आठवां नंबर कि यदि द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस पी प्लस तीन बराबर ज़ीरो के मूल समान हो तो p का मान हमें ज्ञात कर दे, ज्ञात करना है, ठीक है। अगर इसके जो मूल है वह समान है तो p का मान पूछा है कि क्या होगा। तो देखिए अभी मैंने पहला जो क्वेश्चन आपको बताया था यम का मान ज्ञात करने का, उसमें भी मूल समान था, तो जस्ट वही क्वेश्चन है, सिर्फ यहाँ पे देखिए चेंज हो गया है। और ऐसे ही क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा और आप लोग कहेंगे कि सर आपने जो बताया था वह नहीं आया था। ठीक है, सवाल तो मैं सब बता रहा हूं आप लोगों को, क्वेश्चन भी वैसा ही आएगा, सिर्फ अंक वहां पे चेंज कर देगा। जैसे पहला क्वेश्चन कुछ और था और ये क्वेश्चन कुछ और है, लेकिन लगाने का तरीका सेम टू सेम है। जैसे यहां पर क्या दिया है, थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस बारह एक्स और प्लस पी और प्लस तीन बराबर दिया है जीरो। तो इसकी तुलना हम किससे करेंगे, ए एक्स स्क्वायर अधन बी एक्स और प्लस सी से कर तुलना करने पर, सी से तुलना करने पर, ठीक है। जब इससे हम इसकी तुलना करेंगे तो ए का मान कितना मिल जाएगा, तो यहां से ए का मान मिलेगा तीन मिल जाएगा, बी का मान माइनस बारह और सी का मान क्या मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा p plus तीन, ठीक है। तो इसका c का मान क्या दिया है, p plus तीन। चलिए इसको हल कर देते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया है कि अगर मूल समान होता है तो एक कंडीशन होता है b square minus four a c बराबर जीरो। अगर ये इस रूप का हो गया तो मूल हमारा समान होगा, ठीक है। चलिए मान रख देते हैं। तो b का मान कितना है, माइनस बारह, तो माइनस बारह का हो जाएगा whole square minus four into a का मान दिया है तीन और c का मान दिया है p plus तीन, ठीक है, और बराबर दिया है जीरो। तो यहां से हो जाएगा एक सौ चौवालीस माइनस बारह हो जाएगा कोष्टक में p plus three और बराबर हो जाएगा जीरो, यही होगा। तो एक सौ चौवालीस बराबर क्या लिख सकते हैं, बारह कोष्टक में p plus three. तो यहां से p plus three का जो मान निकल के आएगा वह हो जाएगा p plus three बराबर एक सौ चौवालीस बटे बारह। काटेंगे इसको तो क्या मिलेगा, तो यहां से मिलेगा p plus three बराबर बारह। तो p का मान मिल गया बारह माइनस थ्री, तो यहां से जो p का मान मिल गया वह मिल गया नौ। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही आपको हल करना है, क्वेश्चन सेम टू सेम वही रहेगा, सिर्फ नंबर चेंज कर देगा। ठीक है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को द्विघात समीकरण की बहुत सारे Subjective questions को बताया है। परीक्षा देने जाने से पहले इन क्वेश्चंस को एक बार जरूर देख लीजिएगा और आगे भी मैं अभी मैथ्स के बहुत सारे Subjective questions को बताऊंगा। तो अगर आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।